What is the role of the judiciary? सबसे पहले आपके दिमाग में एक सवाल जो है वो कौंध रहा होगा कि आखिरकार judiciary क्या होता है, और अगर आप जान चुके होंगे तो डेफिनेटली आपके दिमाग में इस तरह का पिक्चर चलना शुरू हो चुका होगा। जी हाँ, इस तरह का पिक्चर जो आप देख रहे हैं इसको हम लोग कहते हैं कोर्ट। कोर्ट यानी कि ये हो सकता है HighCourt भी हो सकता है या SupremeCourt भी हो सकता है। तो judiciary कहने का मतलब कि एक तरह का कोर्ट होता है ये, जिसमें HighCourt हम कहते हैं, सिविल कोर्ट कहते हैं, SupremeCourt कहते हैं, तो उसको हम judiciary कहते हैं। अब उसके रोल क्या है ये हम सभी यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम लोग यहाँ पर कुछ जनरल नॉलेज की बातों को भी थोड़ा सा ध्यान में रख लेते हैं। तो चलिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम लोग बात करें कि इंडिया में सबसे पहले SupremeCourt कब स्थापित की गई थी, तो मैं आपको बता दूं कि SupremeCourt सबसे पहले इंडिया में आपका 26 जनवरी 1950 को स्टेब्लिश की गई थी। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा और इसको याद रखना भी बहुत ही इजी है, क्योंकि आपको मालूम है कि 26 जनवरी के दिन में ऐसा क्या हुआ था। तो 26 जनवरी के दिन हम सभी मनाते हैं रिपब्लिक डे, यानी 26 जनवरी मनाते हैं। तो 26 जनवरी को ही, 26 जनवरी 1950 को ही SupremeCourt जो है भारत में स्थापित की गई थी। सो ये हो गई एक आपकी जनरल नॉलेज की बातचीत। तो चलिए अब हम सभी ये जानने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार रोल क्या है किसी भी judiciary का, यानी कि हम भारत में जो हमारी judiciary है, जो आपका न्याय व्यवस्था बना हुआ है, उसका रोल क्या है वो हम लोग यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम सभी यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह का क्या व्यवस्था जो है वो बना हुआ है। तो अब पहला जो इसका रोल है वो क्या है, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, यानी कि कोई विवाद हुआ तो उस विवाद का निपटारा कौन कर सकता है, judiciary कर सकता है। Judiciary कहने का मतलब कि आप सिविल कोर्ट में जा सकते हैं, HighCourt में जा सकते हैं, SupremeCourt में जा सकते हैं और उस विवाद का निपटारा कर सकते हैं। अब ये जो डिस्प्यूट होगा वो किनके किनके बीच में होगा और क्या हो सकता है, तो देखिए एक्चुअली में होता क्या है, जैसे कि मान लीजिए कि दो सिटीजन के बीच में कुछ विवाद हो गया, ठीक है, कोई दो सिटीजन के बीच में विवाद हो गया। अब विवाद कैसे हो सकता है कि जैसे कि मान लीजिए कि आप हैं और कोई दूसरा आदमी है, उनके बीच में किसी तरह का कोई झगड़ा हो गया, गाली गलौज हो गया, या हो सकता है कि मारपीट हो जाए, तो ये एक तरह का डिस्प्यूट हो गया। लेकिन ये इतना ज़्यादा गहरा हो जाता है कि वो आपके काबू में नहीं होता है। तो आप चाहते हैं थाने में थाने में एफआईआर कॉपी लिखवाते हैं, वहाँ शिकायत करते हैं और वहाँ पर भी जब नहीं निपटता है तो सीधा इस चीज़ को फॉरवर्ड कहाँ की जाती है? कोर्ट में। या तो सिविल कोर्ट चले जाएंगे आप, या तो HighCourt चला जाएगा, या तो SupremeCourt आप जाकर वहाँ पर इस चीज़ का निपटारा करवा सकते हैं। तो इस तरह का जो विवाद होता है उसको कौन निपटाएगा? तो ये कोर्ट जो है इस चीज़ को निपटाने में माहिर होता है, इसको आपका जो है वो निपटाएगा। दूसरा क्या है कि जो सिटीजन और जो गवर्नमेंट है उसके बीच में भी अगर किसी तरह की कोई डिस्प्यूट हो जाती है, किसी तरह का कोई विवाद हो जाता है, तो उसको भी निपटाया जा सकता है। अब एग्जाम्पल आपको मैं इसमें दूं, जैसे कि मान लीजिए बुर्का को लेकर जो बीच में विवाद हुआ था कि वो जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं वो स्कूल में बुर्का पहन के जाएंगे, नकाब लगा के जाएंगे, क्योंकि उनके कुरान में ये चीज़ नेसेसरी है। तो वहाँ पर क्या होता है कि स्कूल जो है इसको डिनाई कर देता है और ये काफ़ी ज़्यादा सिटीज़न और गवर्नमेंट के बीच में जब ये विवाद होने शुरू हो जाते हैं तो इस मुद्दा को कहाँ पे ले जाया जाता है? HighCourt के पास ले जाया जाता है, SupremeCourt के पास ले जाया ले जाया जाता है कि भाई इस चीज़ का हम किस तरह से रेजोल्यूशन करें। तो सिटीजन्स और गवर्नमेंट के बीच में भी अगर किसी तरह की कोई विवाद है तो उसको भी निपटाने के लिए हम judiciary का सहारा ले सकते हैं। और भी इस तरह से आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स अपने आप से सोच भी सकते हैं। साथ ही साथ और भी अगर चीज़ें देखें कि जैसे कि मान लीजिए कि दो स्टेट है, दो स्टेट्स के बीच में किसी तरह की कोई विवाद हो गई है तो उसको भी आप कहाँ पर ले जा सकते हैं? कोर्ट के पास ले जा सकते हैं। जैसे मान लीजिए झारखंड और बिहार है, तो झारखंड और बिहार में किसी तरह को लेकर, बंटवारा को लेकर, या जिस तरह का कौन सी पावर किसके पास होगी, किस स्टेट के पास होगी, कितना एरिया इसका होगा, इस तरह का भी अगर कोई विवाद होता है तो अगर वो चीज़ नहीं सुलझ पाता है स्टेट गवर्नमेंट के बीच में तो वो judiciary के पास जा सकते हैं, वो HighCourt में जा सकते हैं, वो SupremeCourt जा सकते हैं और इसका निपटारा जो है वो मांग सकते हैं। साथ ही साथ और भी किस तरह का निपटारा करता है, जैसे centre and the state government के बीच में भी कभी-कभी विवाद हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अभी आपको मैं देता हूँ झारखंड का। तो झारखंड में जैसे कि 1932 का खतियान को लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद चल रहा है। किसके किसके बीच में विवाद चल रहा है? ये सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में भी है और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में भी है। झारखंड सरकार चाहती है कि 1932 की जो खतियान है वो लागू हो जाए झारखंड में, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर।
चा, नहीं चाहती है कि 1932 जो है वो लागू हो जाए, क्योंकि इससे विवाद बढ़ेंगे। तो अब ये मैटर कहाँ चला जाएगा? अब ये दोनों के बीच में विवाद हो गया है, तो अब डेफिनेटली जब ये नहीं सुलझेगा तो डेफिनेटली कहाँ चला जाएगा? Judiciary के पास चला जाएगा। ठीक है, यानी कि SupremeCourt के पास ये अब मामला जाएगा, कोर्ट के पास जाएगा कि ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उसी तरह से झारखंड में एक और मुद्दा है सरना कोर्ट बिल को लेकर। यहाँ पर भी इस तरह से जो एक अलग तरह का ये धर्म है और झारखंड में आदिवासियों के लिए ये आ, धर्म जो है वो मायने रखती है, लेकिन अभी इसको धर्म का कोड जो है सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं दी है। तो ये भी अगर इस तरह का भी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में जो विवाद है, उस विवाद को निपटाने के लिए वो कोर्ट जा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह की जो भी चीज़ें हैं, यानी कि डिस्प्यूट जो रिजोल्यूशन होता है उसके लिए भी हम judiciary में जा सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा रोल है judiciary का, एक कोर्ट का, कि वो किसी भी विवाद का निपटारा कर सकता है, चाहे वो नागरिक के बीच में हो विवाद, या हो सकता है कि गवर्नमेंट के बीच में हो, सिटीजन के बीच में हो, या दो स्टेट गवर्नमेंट के बीच में हो, या सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के बीच में हो। अब दूसरा क्या इसका रोल है judiciary का, चलिए अब वो भी हम समझ लेते हैं। तो जो दूसरा जो इसका रोल है वो है जुडिशियल रिव्यू का, यानी कि समीक्षा करना। ठीक है, अब इसका क्या मतलब हुआ, अब चलिए हम लोग यहाँ पे इसको देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि पार्लियामेंट है आपका, ठीक है, तो कानून कौन बनाता है? आपका पार्लियामेंट बनाता है। तो पार्लियामेंट अगर कोई कानून बना दिया, लेकिन वो कानून अगर मान लीजिए कि किसी तरह का उल्लंघन करता है फंडामेंटल राइट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशंस का, तो judiciary के पास ये पावर है कि वो उस पर समीक्षा कर सकती है कि ये चीज़ सही है या नहीं है। क्या आपके दिमाग में इससे रिलेटेड कोई एग्जाम्पल आ रहा है? तो चलिए मैं आपको कुछ यहाँ पे बीच में बताना चाहूँगा कि कुछ इस तरह के आपको एग्जाम्पल मैं दिखाना चाहूँगा। जैसे कि मान लीजिए ई डब्ल्यू एस आरक्षण को लेकर, ई डब्ल्यू एस, तो ई डब्ल्यू एस आरक्षण क्या था? तो ये था इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का एक आरक्षण बनाया गया था, मतलब बनाया ही गया है, और इसमें कुछ खास लोगों को क्या किया गया है, आरक्षण दे दिया गया है ताकि वो जॉब वगैरह ले सकें। तो अब ये हुआ क्या चीज, अब ऐसा बहुत सारे लोगों को लगा कि आरक्षण तो पहले उन लोगों को नहीं दिया जाता था, आरक्षण तो सिर्फ किसको मिल रहा था, एससी को मिल रहा था या एसटी को मिल रहा था या ओबीसी को मिल रहा था, क्योंकि ये सब पहले से ही क्या है, सताए गए हैं और इनको बराबरी में लाने के लिए एक स्पेशल जो है वो रूल बनाना पड़ा एससी एसटी ओबीसी का, जो एक आरक्षण का व्यवस्था किया हुआ था। लेकिन ये बीच में जो है ये ईडब्ल्यूएस का आरक्षण बना के ला दिया गया, ठीक है, तो इसका विवाद काफी ज्यादा चला, तो कोर्ट में इसकी समीक्षा बैठी, ठीक है, कि ये जो है ये सही है या गलत है, यानी कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस पर जो है सुनवाई होना शुरू हुआ। तो ऐसा S S T O B C आरक्षण में लोगों को लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो आरक्षण ईडब्ल्यूएस का आरक्षण है वो वायलेट करता है S C S T O B C आरक्षण को भी, और जो आरक्षण का जो एक दायरा है उसको तोड़ता है, फंडामेंटल जो स्ट्रक्चर है constitution का उसको कहीं ना कहीं ब्रेक करता है। तो एक ये चीज़ें होती हैं। तो जुडिशियली रिव्यू यानी कि इसमें कोर्ट अपने एक समीक्षा ले सकता है कि कोई भी लॉ पास होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। आपको कुछ और भी, जैसे मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल देना चाहूँगा, जैसे कि मान लीजिए कि जो अब वीमेन लोग जो हैं वो तो अब ड्यूटी करती हैं, मान लीजिए कि वो प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रही हैं या गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर रही हैं, लेकिन उनके साथ दिक्कत क्या होता है कि वो पीरियड्स हो जाती हैं। तो अब इसमें एक मुद्दा आ रहा है कि क्या उनको उस दौरान छुट्टी दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए। ठीक है, तो ये एक बहुत ही बेहतर मुद्दा को उठाया गया है कि जो भी महिलाएं हैं पीरियड्स जब होती हैं तो क्या उनको जिस भी सेक्टर में वो जॉब कर रही हैं तो क्या उनको आ, उस दौरान हॉलिडे मिलेगा या नहीं मिलेगा। इस तरह के जो भी चीज़ें होती हैं इसके लिए भी judiciary आपका काम करता है कि ये रिव्यू करता है कि कोई भी लॉ सही है या नहीं है, उसको वो हटा भी सकती है और उसको जोड़ भी सकती है। और क्या रोल है judiciary का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि upholding the law and enforcing fundamental rights, यानी कि कानून की रक्षा करना, ठीक है, और उसको फंडामेंटल rights को एनफोर्स करने की भी जो एबिलिटी है वो किसके पास है, कोर्ट के पास है। अब जैसे इसको समझने के लिए हम लोग यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं। हाकिम शेख पश्चिम बंग खेत मजदूर समिति के एक सदस्य थे, जो पश्चिम बंगाल में खेतीहर मजदूरों का एक संगठन है। उन्नीस सौ बानवे में एक शाम वे चलती ट्रेन से गिर गए और उन्हें सिर में गंभीर चोटें आईं। उनकी हालत बहुत नाजुक थी और उन्हें तुरंत इलाज की आवश्यकता थी। उन्हें कोलकाता के एक सरकारी अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन उन्हें भर्ती करने से मना कर दिया गया क्योंकि वहां कोई बिस्तर खाली नहीं था। दूसरे अस्पताल में आवश्यक सुविधाएं या उनके इलाज के लिए जरूरी विशेषज्ञ नहीं थे। इस प्रकार अत्यंत गंभीर हालत में उन्हें चौदह घंटे के अंदर आठ सरकारी अस्पतालों में ले जाया गया, किंतु किसी ने भी उन्हें भर्ती नहीं किया।
अंत में उन्हें एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज किया गया। उन्होंने अपने इलाज पर बहुत पैसा खर्च किया। जिन अस्पतालों ने उन्हें भर्ती करने से इनकार कर दिया था, उनके उपेक्षापूर्ण रवैये से नाराज और क्षुब्ध होकर हाकिम शेख एवं PBKMS ने कोर्ट में मुकदमा दायर कर दिया।
हमारे संविधान के अनुसार लोगों के हित को सुनिश्चित करना और सबको स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करना सरकार का प्राथमिक कर्तव्य है। सरकार को हर व्यक्ति के जीवन के अधिकार की रक्षा करनी है। अदालत ने कहा कि हाकिम शेख को जिन कठिनाइयों से गुजरना पड़ा, उसमें उनकी जान भी जा सकती थी। यदि कोई अस्पताल समय पर व्यक्ति को इलाज नहीं प्रदान कर पाता है तो इसका तात्पर्य है कि उसे जीवन की सुरक्षा नहीं दी जा रही है। अदालत ने यह भी कहा कि यह सरकार का कर्तव्य है कि वह मरीजों को आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं दें, जिसमें आकस्मिक इलाज की सुविधा भी सम्मिलित हो। अस्पताल और उनके स्वास्थ्य संबंधी कर्मचारियों को आवश्यक इलाज प्रदान करने की जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। कई सरकारी अस्पतालों ने हाकिम शेख का इलाज करने से मना कर दिया था, इसलिए अदालत ने राज्य सरकार को निर्देश दिए हैं कि वह हाकिम शेख द्वारा इलाज पर व्यय किए गए पूरे खर्च का भुगतान करें।
कोर्ट में जब मुकदमा गया तो कोर्ट ने यह पाया कि ये मामला एक्चुअली क्या है, आर्टिकल 21 का है। यानी आर्टिकल 21 के अंदर ये प्रोविजन बना हुआ था कि which provides every citizens the fundamental right to life, यानी कि हर व्यक्ति को जीने का अधिकार है। अब जीने के अधिकार के अंदर क्या-क्या इंक्लूड है, राइट टू हेल्थ का भी इसमें प्रोविजन जो है वो बना हुआ है। यानी कि हर व्यक्ति को, अ, हेल्थ के सेक्टर में उनकी एक अपनी राइट है जो कि एक फंडामेंटल राइट है, राइट टू लाइफ। और ये आपका क्या आता है, आर्टिकल 21 के अंदर आता है। ठीक है, तो यहाँ पर कोर्ट ये, अ, देखती है कि इस व्यक्ति को तुरंत जो है, जो भी बेसिक चीज़ें थी जो मुहैया कराया जाना था ताकि, अ, जल्द से जल्द इसकी इलाज हो सके, लेकिन उस दौरान जितने भी हॉस्पिटल्स थे वो एडमिट करने से रिफ्यूज़ कर रहे थे। तो कोर्ट ने पाया कि ये कहीं ना कहीं वायलेशन है आर्टिकल 21 का, यानी राइट टू लाइफ का। तो कोर्ट ने क्या किया, मुकदमे में ये चीज़ डाला कि जो भी आपके स्टेट गवर्नमेंट है, टोटल खर्चा जो है, जो भी इसका हुआ है खर्चा, वो स्टेट गवर्नमेंट जो है वो भरेगी।
और उसने ये भी कहा कि ये आर्टिकल 21 के अंदर आता है। इस तरह का कोई भी अगर मामला आता है तो इस पर कोई भी हॉस्पिटल जो है वो रिफ्यूज नहीं करेगा। अगर करता है तो उसके लिए जो गवर्नमेंट है वो रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि आप कहीं ना कहीं किसी के लाइफ को बचाने का काम नहीं कर रहे हैं। राइट टू लाइफ का जो प्रोविजन है उसको आप उल्लंघन कर रहे हैं। तो इस तरह से आप समझ चुके होंगे कि जो judiciary होता है उसका क्या-क्या रोल होता है। ठीक है, तो तीन पॉइंट्स में आप लोगों ने समझा कि judiciary का रोल क्या है। तो पहला रोल जैसा कि आपने देखा डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, यानी कि अगर कोई विवाद है तो उसको भी निपटाया जा सकता है कोर्ट में। जुडिशियल रिव्यू, यानी कि अगर कोई कानून अगर हमारे constitution को वायलेट करता है, वो कोई कानून नया बन चुका है, तो उस पर समीक्षा करना, उस पर पुनर्विचार करना, वो कानून या वो लॉ रहेगा या नहीं रहेगा, ये किसके हाथ में होगा? वो आपके judiciary के पास होगा। यानी कि इस बात का डिसीजन कौन लेगा? SupremeCourt लेगा, HighCourt लेगा, इस तरह का। साथ ही साथ इसमें हम भी ये भी देखते हैं कि और क्या रोल है judiciary का। तो इसका रोल है कि जो लॉ है उसकी रक्षा करना, किसका काम है? Judiciary का है। फंडामेंटल राइट्स का सही इस्तेमाल हो रहा है या वायलेशन हो रहा है, इस पर भी जजमेंट करने का पावर किसके पास है? Judiciary के पास है। तो I think आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि what is the role of the judiciary. आप इसके विषय में और क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं कमेंट सेक्शन में आके जरूर बताइएगा।